सबसे पहले तेज फाइव जी रोल आउट हमने दिखाया आज देश कहने लगा तीवर जती से फाइव जी का रोल आउट होना देश जावरों से कहने लगा बारत कुछ भी कर सकता है आदनियत सभापती जी वो एक जमाना था जब कोईले गोटाले में बड़ों बड़ों के हाथ काले हो चुके थे आज कोईले का सरवादिक उत्पात सरवादिक पोड़क्शन आज कोईल पोड़क्शन के जुक्रम हुए है अब भारत कुछ भी कर सकता है आदनियत सभापती जी वो एक समय था 2014 के पहले जब फोन बैंकिंग फोन बैंक की करके बड़े बड़े बैंक गोटाले किये जा रहे हैं अपनी पर्सनल प्रपरटी के तरह बैंक का खजाना लूट लिया गया था आदनियत सभापती जी 2014 के बाद नीतियों में परिवर्तन निर्णयों में गती निष्ठा पमानित्ता की आरुजी का परणाब है दुनिया की अच्छी बैंकों में आज भारत की बैंकों का स्थान बन गया आज भारत की बैंक सरवादिक मुनाफ़ा करने वाली बैंक बन गई और लोगों की सेवा करने के लिए आजनियत सभापती जी 2014 के पहले वो भी एक वक्त था कि जब आतंकी आ करके जीच चाहें वहां जब चाहें वहां हमला कर सकते थे 2014 के बार जूती ये बनी कि जब वहां उस समय 14 के पहले निर्दोस्ट लोग मारे जाते थे हिंदुस्तान के कौने कौने को टार्गेट किया जाता था और सरकारे चूप चाप बैठी रहती थी मुँ तक खोलने को तयार नहीं थी आज 2014 के बाद का हिंदुस्तान गर्मे गुश कर मारता सर्जिकल स्टाइक करता है एर स्टाइक करता है और आतंकबाद के आकाओं को भी सबक सिखाने का सामर्त दिखा दिया है आज आधनियस सभाबती जी देश का एक एक नागरिक जानता है कि अपनी सुरक्षा के लिए भारत कुछ भी कर सकता है आधनियस सभाबती जी आठिकल 370 इसकी पूजा करने के वाले लोगों ने वोट बैंक की राजनित्य का हत्यार बनाने वालों ने 370 को उसने जम्मु कश्मीर का जो हालात कर दिये थे वहां के लोगों के इदिकार छीन लिये थे भारत का संभीधान जम्मु की कश्मीर की सीमा में प्रवेश नहीं कर सकता था और यहां संभीधान सर पे रख करके नातने वाले लोग संभीधान को जम्मु कश्मीर में लागू करने का होसला नहीं रख थे बाबा साम में अम्मेर करका पान किया करते थे और तीन सो सत्तर का वो जमाना था सेना ओपर पत्थर चलते थे और लोग निराशा में डूप करके कहते थे अब तो जम्मु कश्मीर में कोई हो नहीं सकता है आज आर्टिकल 370 की दिवार गिरी पत्थर बाजी बंध है लोग तंत्र मजबूत है और लोग बढ़ चट करके बारत के समिधान में बरोसा करते हुए बारत के तरंगे घंडे पर बरोसा करते हुए बारत के लोग तंत्र में भरोसा करते हुए बढ़ चट करके के मतदान करने के लिए आगे आ रहे हैं यह साब साब दिखाई देता है आधनियत सभापती जी एक सो चालीस करोर देश स्वाचियों में ये विश्वास पादा होना ये उम्मीद और जो विश्वास जगता है तो विकास का वो ड्राइविंग फोर्स बन जाता है इस विश्वास ने विकास का ड्राइविंग फोर्स का काम किया है आधनियत सभापती जी ये विश्वास विक्षी भारत संकल्प से सिध्धी का विश्वास है ये जब आज आज आजी का जंग चल रहा था और जो भाव देश में था जो जोस्ता उत्साता अमंग था जो विश्वास था कि आज हादी लेके रहेंगे आज देख के कोटी कोटी जनों में वो विस्वास पैदा हुआ है जिस विस्वास के खैरेंग आज विक्षिज भारत होना एक प्रकार से उसकी मजबूत नीव इस चुनाओं में सलान्याद हो चुका है जो ललक आज हादी के अंदोलन में थी वोही ललक विक्षिज भारत के इस सपने को साकार करने में है आजणिय सवापती जी आज भारत के लक्ष बहुत बिराठ है और आज भारत को एक ऐसी सिती पे दस साल में पहुचा है कि हमें खुद से हिस्ट परधा करनी है हमें ही अपने पुराने रेकॉर्ड तोड़ने है और नेक्स लेवल पर हमें हमारी विकांज की आत्रा को ले जाना है दस वर्सों में हारत विकांज की जिस हुचाई पर पहुचा है वो हमारी परतिस परधा का एक मार्क बन चुका है एक बेंच मार्क बन चुका है पिछले दस साल में हमने जो स्पीड पकड़िये है अब हमारा मुकाला अब हमारा मुकाबला उसी स्पीड को और ज्यादा स्पीड में लेडाने कहा है और मेरा विश्वास है देज की इच्छा को हम उसी गपी से पुरा करें आदर्णिय सभापती जी हम हर सभलता को हर सेक्टर को नेक्स लेबल तक ले जाएंगी आदर्णिय सभापती जी दस सालों में खारत की एकोनोमी को दस साल के अलपकाल में हम दस नमबर से एकोनोमी को पांच नमबर पे ले गए है अब हम नेक्स लेबल पर जाने के लिए जिस गती से निकले हैं अब हम देश की एकोनोमी को नमबर तीन पर ले जाएंगे अधनियत सभापती जी दस सालों में हमने हारत को